सुबह खाली पेट काली मिर्च खाने के फायदे जानकर पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको हमारी आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदयम के अनुसार काली मिर्च सेवन करने के पंद्रह ऐसे बेहतरीन, ऐसे गजब के फायदों के बारे में बताऊँगा जिसको जान करके दोस्तों आप दंग रह जाएँगे, हैरान रह जाएँगे। इतने बेहतरीन, इतने जबरदस्त काली मिर्च का पाउडर बना करके मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीन में। ये मैंने ऐसे पाउडर बना करके रखा है। अगर आप इसको इतनी मात्रा में, स्क्रीन में देखिए कितनी मात्रा में मैं डाल रहा हूं, इतनी मात्रा में पानी में मिला करके और अन्य भी कुछ चीजें होती हैं उनके साथ में अगर आप मिला करके लेते हैं तो विभिन्न बीमारी में, जैसे कि आपकी बॉडी की प्रकृति के अनुसार वात, पित्त और कफ के अनुसार अगर आप काली मिर्च का सेवन शहद के साथ में करते हैं, अगर हल्के गुनगुने पानी के साथ में करते हैं, दही के साथ में करते हैं, या फिर ऐसे ही काली मिर्च खाते हैं तो उसके क्या-क्या फायदे होते हैं, बेनिफिट्स होते हैं, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ में बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं किसी भी बीमारी से संबंधित, उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। दोस्तों, अगर हम काली मिर्च सेवन करने के पहले फायदे के बारे में बात करें, अगर आप सुबह खाली पेट काली मिर्च का पाउडर बना करके इस तरह से, आप ये देख सकते हैं मैंने किस तरह से काली मिर्च का बारीक पाउडर बनाया है। आप ग्राइंडर में भी पीस करके या फिर सिलबट्टा जो पत्थर का होता है जिसको हम खरड़ कहते हैं, उसके बीच में पीस करके ये चूरन बना लेते हैं इस तरह से। और छोटे वाले एक चौथाई चम्मच की मात्रा से भी कम मात्रा में अगर आप पानी में मिला करके ऐसे ही लेते हैं, गुनगुने पानी में, और ध्यान रखें पानी जो होना चाहिए वो तांबे के बर्तन का होना चाहिए। दोस्तों, इसका फायदा क्या होगा, आइए उसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, इससे आपका पेट सुबह उठ करके जिनका साफ नहीं होता है, जिनको कब्ज की समस्या रहती है, खाया पिया शरीर में नहीं लगता है, एक बार में सुबह उठ करके जैसे वो संडास जाते हैं तो पूरी तरह से पेट साफ नहीं होता है, ऐसे लोगों के लिए समय पे सुबह पेट साफ होने के लिए बहुत अच्छा होता है काली मिर्च का पानी। अगर तांबे के बर्तन के पानी में आप एक चौथाई चम्मच की मात्रा में काली मिर्च का पाउडर चूरन मिला करके पीते हैं। दूसरे फायदे के बारे में अगर हम काली मिर्च सेवन करने के बेनिफिट के बारे में बात करें, अगर आप पुरुष हैं, अगर आपके शरीर में किसी भी तरह की शारीरिक कमजोरी, दुर्बलता, थकान, कमजोरी रहती है, जैसे कि आप समझ पा रहे होंगे मैं अंदरूनी कमजोरी की बात कर रहा हूं जो पुरुषों में होती है, अश्लील गंदी रात को चीजें देख करके अगर आप अपने शरीर का पूरी तरह से सत्यानाश कर चुके हैं, तो आपको क्या करना है, काली मिर्च के दोस्तों चार से पांच टुकड़े, ये आप देख सकते हैं काली मिर्च के टुकड़े इस तरह से लेकर के आपको रात को शहद के बीच में भिगो करके रख देने हैं।
शहद कोई भी कंपनी का आप ले सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखें, अच्छा शहद होना चाहिए, जंगली देसी शहद होना चाहिए। इसके बीच में एक चम्मच की मात्रा में शहद ले लें, है ना, एक से दो चम्मच की मात्रा में भी ले सकते हैं आपके अनुसार। इसके बीच में पाँच से छह काली मिर्च के टुकड़ों को भिगो करके रखें, सुबह उठ करके खाली पेट खाएँ। फिर दोस्तों एक हफ्ते के बाद आप जो कमाल देखेंगे वो जान करके आप दंग रह जाएँगे। शक्ति को इतनी तेजी से बढ़ाता है, चुस्ती फुर्ती सफूर्ती को इतनी तेजी से बढ़ाता है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। दोस्तों अगर हम अगले बेनिफिट के बारे में बात करें, काली मिर्च के चूर्ण को पानी में मिला करके और बीच में शहद और अश्वगंधा मिला करके अगर आप लेते हैं तो ये कमर, पीठ, बदन दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, हाथों पैरों का दर्द, जिसको अर्थराइटिस कहते हैं, गठिया कहते हैं, हड्डियों से कट कट की आवाज आना, इससे बेहतरीन औषधि, काली मिर्च से जबरदस्त औषधि आपकी घुटनों की ग्रीस को वापस लाने के लिए कोई हो ही नहीं सकती। तो इसका हफ्ते में आपको कितनी बार प्रयोग करना है, जो मैंने आपको ड्रिंक बताई, हफ्ते में दोस्तों अधिक से अधिक तीन बार प्रयोग करें। सर्दियों के मौसम में भी अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो चार बार प्रयोग करें, गर्मियों के मौसम में एक से दो बार प्रयोग हफ्ते में बहुत अच्छा होता है और मैक्सिमम तीन बार इसका प्रयोग कर सकते हैं। जोड़ों के दर्द में, घुटनों के दर्द में बहुत जबरदस्त, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको आराम देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम काली मिर्च के अगले बेनिफिट के बारे में, फायदे के बारे में बात करें तो जिनके चेहरे पे चमक, ओज, तेज, ग्लो नहीं रहता है, आपने कोरियन लोगों की, है ना, कोरियन कंट्री की जो गर्ल्स होती हैं उनकी स्किन देखी होगी कितनी ग्लासी ग्लोइंग होती है। उस तरह की स्किन पाने के लिए काली मिर्च को अगर आप एक चुटकी की मात्रा में इसका जो पाउडर होता है, ये आप देख सकते हैं स्क्रीन में एक चुटकी कितनी होती है, इतनी मात्रा में इसका पाउडर लेकर के हल्के गुनगुने पानी में, एक गिलास पानी में डालते हैं और ऊपर से आंवला चूर्ण और शहद मिला करके लेते हैं इसके बीच में पानी में। और पानी अगर तांबे के बर्तन का रखते हैं तो दोस्तों इतना जबरदस्त, इतना बेहतरीन होता है स्किन की ग्लो को बढ़ाने के लिए जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। एलोवेरा जूस के दो चम्मच बीच में डाल देंगे तो और तेजी से आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर हम काली मिर्च के अगले बेनिफिट के बारे में, फायदे के बारे में बात करें तो ये शरीर की किसी भी प्रकार की अंदरूनी खून की कमी की समस्या, कैल्शियम की कमी की प्रॉब्लम को भी दूर करने में मदद करता है। दोस्तों काली मिर्च में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है जो कि आपकी हड्डियों को फौलाद बनाने में और साथ में कुछ ऐसे पोषक तत्व, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और साथ में विटामिन्स पाए जाते हैं जो कि आपके शरीर से किसी भी प्रकार की खून की कमी को, एनीमिया की प्रॉब्लम को, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट्स की प्रॉब्लम को दूर करने में मदद करते हैं। अगर आपके घर में किसी को भी, छोटे बच्चे को या फिर बड़े बुजुर्ग को बुखार हो जाता है तो इसी तरह से काली मिर्च आपको ले लेनी है। काली मिर्च लेने के बाद में दोस्तों अगर आप रात को शहद में भिगो करके सुबह उठ करके मरीज को देते हैं, इम्यूनिटी को, रोग प्रतिरोधक क्षमता को स्ट्रांग बनाने में और साथ में दोस्तों बुखार, सर्दी, खांसी, जुकाम तो ये कभी होने नहीं देता। अगर आप काली मिर्च का पाउडर बना करके एक चुटकी की मात्रा में लेकर के पानी में डालते हैं इस तरह से, और पानी में डालने के बाद में दोस्तों इसके बीच में अदरक का रस एक छोटे चम्मच से भी कम मात्रा में, यानी कि आधे छोटे चम्मच की मात्रा में इसमें पानी में मिला करके हल्का गुनगुना कर लेते हैं, पानी तांबे के बर्तन का रखते हैं, तो ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से सर्दी, खांसी, जुकाम, पुराने से पुराना बुखार को भी जड़ से खत्म करने में मदद करता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम अगले बेनिफिट के बारे में, काली मिर्च सेवन करने के फायदे के बारे में बात करें तो ये महिलाओं में जो मासिक धर्म की किसी भी प्रकार की अनियमितता की समस्या होती है, खून ज़्यादा आने की समस्या होती है, उसमें शतावर चूर्ण के साथ में अगर आप काली मिर्च का एक चुटकी की मात्रा में पानी में मिला करके प्रयोग करते हैं तो ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपकी मासिक धर्म की किसी भी प्रकार की समस्याओं को क्योर करने में मदद करता है। बहुत ही बेहतरीन होता है काली मिर्च का प्रयोग महिलाओं के लिए। दोस्तों इसके अलावा अगर आपके घर में किसी को भी सांस की दिक्कत की कोई समस्या रहती है, जिसको हम अस्थमा कहते हैं, उसमें भी काली मिर्च के पाउडर का प्रयोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारे शरीर को बहुत ही अच्छा फायदा पहुंचाता है। हल्के गुनगुने पानी में सुबह उठ करके अगर आप काली मिर्च का पाउडर का एक चुटकी की मात्रा में डाल करके और शहद का प्रयोग करते हैं तो ये दमे के रोगियों के लिए, यानी कि जिनको अस्थमा की समस्या रहती है, जिनको सांस लेने में किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है, अभी एक बहुत ही भयंकर महामारी भी चल रही है दोस्तों, आपको मालूम है, तो उसमें काली मिर्च बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। दोस्तों मुझे उम्मीद है काली मिर्च के बेनिफिट्स के बारे में, ब्लैक पेपर के फ़ायदों के बारे में जानकारी हासिल करके आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो अपने मित्रों के साथ लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सोशल मीडिया नेटवर्क जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें काली मिर्च के जो मैंने आपको फ़ायदे बताए हैं। धन्यवाद।